दोस्तों 1913 में बनी फिल्म raja harishchandra पहली भारत की मुख्य फिल्म थी। इसके निर्माता निर्देशक दादा साहेब फाल्के थे और जिन्होंने यह मूवी raja harishchandra की कहानी पर बनाई थी। दोस्तों अगली इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि 1931 में बनी फिल्म alam ara भारत की पहली ऐसी फिल्म है जिसे आवाज के साथ फिल्माया गया था। इस फिल्म के निर्देशक आर्देशिर ईरानी थे। दोस्तों kisan kanya भारत की सबसे पहली कलर फिल्म थी जिसे उन्नीस सौ सैंतीस में रिलीज किया गया था। दोस्तों भारत की सबसे पहली three D film my dear kuttichaten थी जो कि मलयालम भाषा में थी, जिसे उन्नीस सौ चौरासी को रिलीज किया गया था। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस फिल्म को हिंदी भाषा में chota chetan नाम से रिलीज किया गया।